हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं बनाई हूँ icecream, Oreo icecream है ये, बहुत टेस्टी और बहुत अच्छा लगता है मार्केट के जैसा, पूरा स्मूथली। तो मैं घर पे बनाई हूँ और सामान वगैरह तो उतना कुछ था नहीं, लेकिन जो घर पे ही सामान हमारे पास रहते हैं उसी से मैं बनाई हूँ और बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी बन के तैयार हुआ था। तो मैं आप लोग से शेयर कर रही हूँ, तो आप लोग देख के मुझे बताइएगा कि मेरा ये icecream कैसा आप लोग को लगा देखने में। तो यहाँ पे देखिए दो पैकेट मैं ली हूँ और ये बिस्किट, और ये दस दस का बीस रुपये का और ये पंद्रह रुपये का है अमूल का पाउडर वाला दूध। तो इसे भी हम मिक्स करेंगे ताकि इसका टेक्सचर और टेस्टी इस icecream का बढ़ जाए। और बस सभी को खोल के और निकाल लेंगे बिस्किट को। यहाँ पे देख सकते हैं दोनों पैकेट को निकाल ले रही हूँ मैं और इसे मिक्सी के जार में डाल के इसका पाउडर बना लेंगे हम। यहाँ पे देख सकते हैं मैं इसे डालूँगी और दो मिनट तक चलाएंगे, इसका पाउडर बन जाएगा। और जो इसके अंदर क्रीम रहता है ना, मैं उसी में रहने दूँगी ताकि उससे और अच्छा टेस्ट आए हमारे icecream में, बहुत अच्छा बन के तैयार हो। तो सभी को इस तरह करके तोड़ के डाल देंगे इसमें और मिक्सी को चला देंगे। और इसके पीसने के लिए मैं पानी नहीं दूध इस्तेमाल कर रही हूँ। तो आप जब भी दूध को इस्तेमाल करें तो पूरा ठंडा दूध चाहिए हमें, फ्रिज वाला चिल्ड दूध चाहिए। और यहाँ पे मैं चार चम्मच ली हूँ चीनी। तो ये पीसा हुआ चीनी नहीं है, साबुत चीनी ही है, क्योंकि साथ में ये पीस जाएगा। और इसमें मैं फ्लेवर के लिए वनीला डाल रही हूँ, तो बस एक दो बूंद डालूँगी वनीला एसेंस। तो यहाँ पे देखिए हम इसका पाउडर बना के तैयार कर लिए हैं। और जो मिल्क पाउडर है तो उसे भी हम इसी में डाल के चेन कर लेंगे, पीस लेंगे, दोनों को मिक्स कर देंगे हम। अच्छी तरह से मिक्स भी हो जाएगा और थोड़ा सा हम इसे पीस भी लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं दोनों पैकेट डाल रही हूँ। तो ये टोटली कितना हुआ, दस बीस रुपये का तो बिस्किट हुआ और पंद्रह रुपये का ये हुआ, पैंतीस रुपये में आप मतलब तीन चार आदमी के लिए icecream आप बना के तैयार कर सकते हैं, वो भी घर पे बने हुए, इतना टेस्टी और स्मूथली। और जो भी हम घर पे बना के अपने आप खुद से इस्तेमाल करते हैं ना, तो हमें बहुत अच्छा लगता है कि हम घर पे भी बना के खा सकते हैं इसे। तो मैं वही बनाई हूँ और आप लोग से भी शेयर की हूँ, तो आप लोग ज़रूर से इसे ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं दूध डाली थी आधा कप के लगभग, ज़्यादा इसको पतला ना बनाना है ना ज़्यादा गाढ़ा बनाना है। तो आधा कप मैं दूध डाली थी इसमें और इसे पीस के तैयार कर ली हूँ। और इसे दो तीन बूंद में डाली हूँ वनीला एसेंस और इसे मिक्स कर लेंगे।
तो बस इसे देख सकते हैं, चम्मच से मिक्स कर रहे हैं। इसे चलाने का दोबारा ज़रूरी नहीं है मिक्सी में। और बस अब ये तैयार हो गया है हमारा पेस्ट क्रीम बनने के लिए। और यहाँ पे देखिए इस तरह का मैं डब्बा ली हूँ। ये मिठाई वगैरह आता है ना तो वही डब्बा है। तो बस मैं उसी में डाल रही हूँ। आपके पास अगर बच्चों का टिफ़िन है तो आप उसमें भी बना सकते हैं, जो आता है फाइबर का। और क्रीम को मैं फ्रीज़र में रख दी थी दो घंटे के लिए तो ये सेट हो गया है। तो ये पूरी तरह से सेट नहीं हुआ है, इसे एक बार और चेंज करेंगे, अच्छी तरह से पीसेंगे ताकि हमारा जो क्रीम है पूरा फ्लफ़ी और क्रीमी बने, एकदम स्मूथ बने, इसलिए इसमें एयर पॉकेट बने और अच्छा बने, जिस तरह हम मार्केट से खाते हैं ना और रहता है वैसा। तो इसे हम दो मिनट तक और पीस के तैयार कर लिए हैं और यहाँ पे थोड़ा चम्मच से चला दे रहे हैं ताकि जिस इसका एक्स्ट्रा जो बबल्स है वो बाहर निकल जाए। और उसके बाद इसके ऊपर हम लगाएँगे ये पेपर, प्लास्टिक पेपर है। तो अगर आपके पास अल्युमिनियम फॉइल आता है ना, अल्युमिनियम पेपर, तो आप वो भी लगा सकते हैं। अगर नहीं है तो हम इस तरह करके जुगाड़ लगा सकते हैं घर पे। तो देखिए यहाँ पे मैं लगा दी हूँ और उससे टच होके लगाएँगे, जो हम इसमें डाले हैं इसका पेस्ट, उसका उससे टच होके लगाएँगे पेपर। और यहाँ पे देखिए मैं ओवर नाइट में छोड़ दी थी icecream को रात भर के लिए। मैं शाम को बनाई थी लेकिन रात भर के लिए इसे छोड़ दी थी। और यहाँ पे देखिए कितना अच्छा और टेस्टी हमारा icecream बन के तैयार हो गया है। देखने में भी आप लोग को लग रहा होगा ऊपर से कितना खूबसूरत है। तो मैं निकाल के दिखा रही हूँ। तो मेरे पास तो icecream निकालने वाला जो रहता है ना क्यूब डब्बू टाइप का, तो वो नहीं है, लेकिन मैं ये बड़ा वाला चम्मच से निकाल के दिखा रही हूँ। तो देखिए निकल के तैयार हो गया, कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में। और इसे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट के साथ में गार्निश कर दे रही हूँ। आप चाहें तो ऊपर से चॉकलेट सिरप भी डाल सकते हैं। और बस इंजॉय कीजिए, खाइए और सभी को खिलाइए। तो अगर आप लोग को ये मेरा recipe अच्छा लगा तो मुझे बताइएगा ज़रूर से कमेंट करके कि कैसा लगा मेरा icecream.